हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबको पता है ठंड धीरे धीरे बढ़ रही है और दिवाली भी हो गई, छठ भी हो गई, यस। और जब ये ठंड बढ़ रही है ना तो आपका पढ़ाई वैसे वैसे ही स्लो होता जा रहा है। और आप पढ़ने तो जाते हो, बेड पे जाके आराम से बैठते हो, पूरी कॉपी लेकर के, पूरा बुक लेकर के, पेन लेकर के, मोबाइल लेकर के, लेकिन कुछ देर के बाद पढ़ते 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 कब सो जाते हो ये पता ही नहीं चलता है। और ये बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम है। और मैं बता रहा हूं, अगर इस ठंड के टाइम में अभी से दो से तीन महीना अगर आपने ऐसा किया और इस टाइम को अच्छे से यूज नहीं कर पाए तो ये आपके लाइफ में बहुत बड़ा इंपैक्ट डालने वाला है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इसलिए मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं। आपको टॉपिक दिख रहा होगा पीछे, क्या ठंड में पढ़ाई कैसे करें। यस सर, ये क्या टॉपिक है। यस, ये बहुत ही ऑथेंटिक बात करने वाला हूं इस वीडियो में। पहले आप इस वीडियो को देख लेना अच्छे से, मैं पहले बोल दे रहा हूं, कंप्लीटली वीडियो को देख लीजिएगा और देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जा करके अपना वर्ड्स जरूर लिखिएगा। मैं इंतजार करूंगा आप सभी का। देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या है ना, पहले मैं बात करता हूं आखिर प्रॉब्लम होता क्या है। जब हम ठंड में पढ़ने बैठते हैं ना तो प्रॉब्लम कहां कहां है, पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उसके सॉल्यूशन पे चलेंगे। सबसे पहला प्रॉब्लम बच्चों के साथ होता है, नींद बहुत आती है सर। यस, ठंड में होता ही है ना जो सर, नींद बहुत आती है सर, स्लीपी स्लीपी सा फील करते हैं सर, उतना एनर्जी नहीं आ पाता है सर, पढ़ने का मन नहीं करता, किसी का भी नहीं करता बेटा, सच बता रहा हूं। लेकिन अगर आपको कुछ करना है, कुछ गोल सेट करा है आप, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ स्टेप भी आपको लेना ही पड़ेगा। दूसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बच्चों का, पढ़ने का मन नहीं करता। यस, देखो ध्यान से, सिंपल सी बात है, क्या नींद बहुत आती है और दूसरा क्या, पढ़ने का मन ही नहीं करता है सर। मन होता है बस रजाई ओढ़े, कंबल ओढ़े और आराम से सोए रहे, मोबाइल चलाते रहे, बस इससे अलावा और कुछ कोई कुछ ना बोले, बस इतना ही करने का मन करता होगा तुम लोगों का। और तीसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम जीरो मोटिवेशन है, मोटिवेशन है ही नहीं सर, कुछ मोटिवेशन आ ही नहीं रहा है सर, कैसे करेंगे सर। और मैं बता रहा हूं, आप देखते होगे ना, कभी कभी एवरेज स्टूडेंट भी रिजल्ट लेके आ जाता है। यस, वो वही बच्चा है जब तुम सो रहे थे, जब तुम ठंड में मजे कर रहे थे, उस समय में उस बच्चे ने पढ़ाई किया और डेडिकेशन के साथ पढ़ाई किया, और जब रिजल्ट आया ना एग्जाम का, तो उस बच्चे का मेरिट लिस्ट में नाम था और तुम सोच रहे हो उस पर फिर से तैयारी करेंगे। तो चॉइस तुम्हारा होगा, अगर तुम्हें फिर से ही तैयारी करना है, बार बार तैयारी करना है, तो ठीक है, आराम से करो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर तुम्हें इसी बार सिलेक्शन लेना है, इसी बार अपने आप को सेलेक्ट करवाना है, तब तो बेटा मेहनत करना पड़ेगा और इस सारे चीजों पे काम करना पड़ेगा। इस ठंड के समय में भी आपको वैसे ही पढ़ना पड़ेगा, इफिशियंट होकर के, डेडिकेशन के साथ, जैसे कि इससे पहले आप पढ़ाई कर रहे थे। तो सर ये जो तीनों प्रॉब्लम है ना, इसका सॉल्यूशन क्या है सर? ये तो प्रॉब्लम बताया आपने। यस, अब जब प्रॉब्लम पकड़ ही लिए हैं तो मैं चलता हूं इसके सॉल्यूशन की तरफ। ये देखिए ध्यान से, सबसे पहला पॉइंट का सबसे पहले सॉल्यूशन करेंगे। या क्या है सॉल्यूशन सर सबसे पहला? तो सबसे पहला प्रॉब्लम यह है जो सर नींद बहुत आती है। देखो ध्यान से, क्या है सबसे पहला प्रॉब्लम, क्या है सर? नींद बहुत आती है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, नींद क्यों आती है ये बताओ। सबसे पहली बात, आप लोग जो पढ़ते हो ना, जो पढ़ने जाते हो ना, वो गलत पोस्चर में जाके पढ़ते हो, गलत जगह पे जाके बैठते हो, इसी वजह से आती है। अब बात आती है नींद आने का रीजन क्या है, किसी भी इंसान को नींद क्यों आता है? सिंपल सी बात है, आपका माइंड को जो है ना वो एनर्जी नहीं मिलता, यहाँ पे ब्लड का जो फ्लो है ना वो हमारे माइंड तक एक्टिवली नहीं पहुंच पाता है, तो हम एक्टिव नहीं रह पाते हैं। और जब हम एक्टिव नहीं रहेंगे तो सिंपल सी बात है स्लीपी फील करेंगे, लो एनर्जाइज फील करेंगे, लगा अरे सर सो ही जाते हैं। ये मेन रीजन है नींद आने का। तो इसके लिए क्या जरूरी है, तो यहाँ तीन वर्ड लिखा है, क्या? वाटर, और यहाँ लिखा है बेड, और यहाँ लिखा है sunlight. Yes, this is the biggest solution. Yes, देखो सबसे पहली बात क्या, आप इस ठंड के समय में ना पानी बहुत कम पीते हो, पीते हो कि नहीं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो सबसे पहली बात, इस पानी पीने को कम मत करना, क्योंकि आपको पता है पानी में एक बॉटल पी लिए, दो बॉटल पी, तो मैक्सिमम यही करते हैं बच्चे। यस, तो आपको इस ठंड में भी पानी जो है ना अच्छे क्वांटिटी में पीना है, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब आप पानी पीते हो ना तो ब्लड का सर्कुलेशन जो है ना वो मेंटेन रहता है, और इस ये ब्लड का सर्कुलेशन जब माइंड तक जाता है ना तो आपका माइंड भी एक्टिवेट रहता है, और इसके वजह से आप एनर्जी फील करते हो, लो एनर्जी नहीं फील कर पाते हो। इस बात को ध्यान रखिएगा। दूसरा बात है क्या, आपको कभी भी बेड पे जाके नहीं पढ़ना है। यस, ये सबसे बड़ी गलती करती है स्टूडेंट। स्टूडेंट को लगता है बेड पे जाके आराम से, ठंड लगती रहती है, सबको ठंड लगता है, बेड में जाके आराम से बैठे रजाई में कंबल में और आराम से कॉपी किताब लिए पढ़ने बैठे और पढ़ते पढ़ते कब सो गए पता ही नहीं चला। क्यों? क्योंकि आप जब बेड पे बैठते हो ना तो आप कंफर्टेबल जोन में जाते हो, और जब आप कंफर्टेबल जोन में जाओगे ना बेटा तो फिर कंफर्टेबल जोन में तो नींद तो आएगी ही आएगी। तो इस बात का ध्यान रखना है आपको, कभी भी जब भी पढ़ाई करनी है ठंड के समय में तो आप टेबल चेयर लिया कीजिए, और या कोई भी सोर्स हो आपके पास, सिंपल सा स्टूल ले लो, बाहर मतलब बेड से बाहर निकल करके बैठो और प्रॉपर पोस्चर में बैठो। इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है, आप कैसे पढ़ रहे हो, कैसे बैठ रहे हो, इस चीज का इंपैक्ट आता है। आपको अभी नहीं पता चल रहा है ना, लेकिन एक समय के बाद आपको ये सब चीजें पता चलने लगेगी। जब आप किसी भी इंटरव्यू सुनोगे ना कोई सक्सेसफुल स्टूडेंट का जो किसी एग्जाम को क्रैक कर रहा है, वो अगर ये बात बोल देगा ना तो आपको लगेगा अरे सर ऐसा हो गया। यस, और मैं ऐसे बहुत सारे बच्चों को जानता हूं ना, इस ठंड के समय में टेबल चेयर पे बैठ के, ठंड तो सबको लगती है भाई, सिंपल सी बात है, हम सब इंसान है और आपको पता है अलग अलग लोकेशन पे रहते हो तो टेम्परेचर जब गिरती है, कम होती है ना ठंड के समय में, अभी तो फिर भी कम है, धीरे धीरे और ये टेम्परेचर जब गिरेगी ना तो आपको ठंड ज्यादा लगेगा। लेकिन उस समय में क्या करना है, आपको अगर टेबल चेयर पर बैठ के पढ़ रहे हो तो शूज पहन लो अच्छे से, और शूज पहन के बैठो और पढ़ाई करो, अच्छे एफिशिएंट होकर पढ़ाई करोगे, लगा लगे रहना पड़ेगा डेडिकेटेड वे में। ऐसा नहीं जो उसका मन नहीं होता है सोने का, मन तो उसका भी करेगा, लेकिन आपने जो ड्रीम देख रखा है ना अपने लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, उन सभी को फुलफिल भी तो करना है बेटा, तो इसके लिए मेहनत तो करना पड़ेगा। इस टाइम को हम ऐसे जाया नहीं कर सकते, ऐसे बर्बाद नहीं कर सकते, तो इस टाइम में मेहनत करना पड़ेगा और ऐसे ही करोगे तभी जाके आप चीजों को अच्छे फॉर्म में लेके लेकर के कर पाओगे। ओके, तीसरी बात आती है सनलाइट का। यस, आपको पता है धूप जब ठंड के समय में धूप भी नहीं निकलती है उतना, और जब धूप नहीं निकलती है आपको भी पता है धूप जो होता है उससे हमको विटामिन डी मिलता है, और ये विटामिन डी जो है ना ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड फ्लो में जो है ना बहुत हेल्पफुल होता है, बहुत हेल्प करता है। तो आजकल होते क्या है ना, तुम कॉलेज से जाते होगे या तुम कोचिंग से जाते होगे तो तुम जाके रूम में बैठ जाते हो या अपने पीजी में या हॉस्टल में जाके बैठते हो, और वहां पे सिंपल सी बात है डार्क रहता है, वहां तो सनलाइट आता नहीं है, और जब सनलाइट आता नहीं है तो आपके बॉडी पे ये सनलाइट भी नहीं मिल पाता है, और इसका भी बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है आपके डेली रूटीन पे। तो कोशिश किया करो एटलीस्ट जो आपको थोड़ा सा सनलाइट से भी अटैच रहना है, जब भी मौका मिले, जब भी आपको इस तरह का चीज़ें मिले ना, थोड़ा खुला खुला जो है ना, जो सनलाइट का, जो सन का जो लाइट है ना, उसमें पढ़ने का थोड़ा आदत डालो। ये अंधेरा में पैक होकर कब तक चीज़ें करोगे, इस सब चीज़ों का भी इफेक्ट होता है, और इसके वजह से भी आप स्लीपी फील करते हो और उतना एफिशिएंट होकर पढ़ाई नहीं कर पाते हो। तो ये तीनों जो चीज़ था ना, इस तीनों चीज़ों के बारे में मैं बात किया, और ये मेन है नींद आने का वजह, नींद आने का कारण क्या है, वो यही तीन चीज है। तो इस तीनों चीज पे जो मैं बात किया हूं, इस तीनों चीज को अच्छे से एग्जीक्यूट कीजिएगा, और डेफिनेटली अगर एग्जीक्यूट करोगे बेटा तो इसका बेनिफिट भी आप ले पाओगे। अब बात आती है दूसरी क्या, जो सर दूसरा चीज क्या था, दूसरा प्रॉब्लम क्या था अपने पास, दूसरा प्रॉब्लम था पढ़ने का मन ही नहीं करता। यस, सिंपल बात है, किसी का मन नहीं करता, क्योंकि आप सिंपल बात देखो, एनर्जी लो होता है बॉडी का, में ब्लड का जो फ्लो है ना वैसे ही कम होता है ठंड के समय में, पता है। तो उस समय में क्या होगा ना, आप थोड़ा एक्सरसाइज क्या कर लिया करो। अब सर एक्सरसाइज करने जाए कहाँ, आप घर में भी कर सकते हो एक्सरसाइज, या फिर सिंपल सी बात आप जहां पे भी रहते हो ना थोड़ा बाहर टहल लिया करो, अगर रनिंग कर सकते हो तो रनिंग रनिंग कर लिया करो। इससे क्या होगा ना, बॉडी में जो ब्लड का फ्लो है वो भी अच्छा हो जाएगा और आपका माइंड भी बहुत अच्छा काम करेगा, क्योंकि ये ब्लड का फ्लो होता है ना, ब्लड सर्कुलेशन होता है ना बॉडी के अंदर, तो माइंड तक जाता है और आपका माइंड आपको रिफ्रेश रिफ्रेश का फील होगा, आपको स्लीपी फील नहीं होगा, आपको ऐसा नहीं लगेगा लो एनर्जी है सर, ऐसा नहीं लगेगा, पूरा एनर्जाइज लगेगा और अच्छा फील होगा आपको। और आपके माइंड को, मेंटल हेल्थ को भी बरकरार रखना आपके लिए बहुत अच्छा अच्छी बात होती है इस टाइम में। ऐसा नहीं केवल खाना खाते हो, अच्छे अच्छे खाना खा रहे हो, ये अच्छी बात है, बिल्कुल खाइए आप, और फ्रूट को भी ऐड कीजिए अपने खाने में, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन साथ ही साथ आपके माइंड को भी हेल्दी रखना, this is also very important. और इसके लिए ठंड के समय में इतनी ठंड कितना भी बढ़ जाए, आपको एटलीस्ट मॉर्निंग में या इवनिंग में या किसी भी टाइम दिन में जब आपको टाइम मिले ना, आपको थोड़ा रनिंग कर लेना है, जिससे कि आपके जो ब्लड सर्कुलेशन है वो मेंटेन रहेगा और डेफिनेटली आपको यहाँ पे फिर नींद नहीं आएगी, स्लीपी फील नहीं करोगे। और अच्छे से आपको डेफिनेटली जब इस तरह का चीज़ें रहेगा ना, इस तरह से बॉडी का हेल्थ मेंटेन रहेगा ना, मेंटल हेल्थ मेंटेन रहेगा ना, तो आपको पढ़ने का मन करेगा ही करेगा। This is very important, इसलिए यहाँ पे लिखा है एक्सरसाइज। और तीसरा क्या लिखा है, जीरो motivation. तीसरा जो प्रॉब्लम है उसको क्या है, जीरो motivation. देखो बेटा, मैं ये नहीं बोलूंगा मोटिवेशन के लिए आप कहीं जाओ और किसी का सेमिनार अटेंड कर लो और हो जाएगा मोटिवेशन, नहीं।
आपको पता है आप जिस सिचुएशन में हो ना, वो सिचुएशन आपके लायक है नहीं, आप उसको चेंज करना चाहते हो, तभी आप दिन रात मेहनत कर रहे हो। आप घर से दूर रह करके, अपने मम्मी पापा से दूर रह करके, अपने भाई बहन से दूर रह करके, अपने दोस्तों से दूर रह करके आप पढ़ाई कर रहे हो और आप चाह रहे हो जो अपने सिचुएशन को चेंज कर पाए। यस, और जब ये चीज करनी है तो इस चीज को क्यों ना अच्छे से किया जाए, क्यों ना एक साल हम अच्छे से टाइम दे दें इस चीज पे, जो ये सारी चीजें जो हम चेंज करना चाहते हैं ना उसको चेंज कर पाए और हम एक JE एग्जाम, एक AE एग्जाम या जिस एग्जाम को भी आप टारगेट कर रहे हो उस एग्जाम को क्रैक कर ले। यस, इसके लिए आपको कहीं किसी चीज की मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, कहीं पे किसी का लेक्चर सुनने की जरूरत नहीं है, बस सुनने की जरूरत है, बस करने की जरूरत है। तो आपको जो एग्जाम है, जिस एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हो उस पर आप अच्छे से फोकस कीजिए, उसको आप अच्छे से रिविजन कीजिए, अच्छे से मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए। डेफिनेटली अगर इस सब चीजों में एंगेज रहोगे ना तो मैं बता रहा हूं no one can stop you, कोई आपका सिलेक्शन रोक नहीं पाएगा और आपको कहीं जाने की, कहीं भागने की जरूरत नहीं है। हो सकता है अभी आपको लोग बोल करके कोई नेगेटिव और कोई ताना मारते होंगे, कोई हो सकता है मजे लेते होंगे, दोस्त ऐसा एक साल से तैयारी कर रहे हो, दो साल से तैयारी कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं बोल रहा हूं वक्त आने दो दोस्त। ये सारे लोग जो अभी आपके ताने मार रहे हैं ना, ये दो लोग जो अभी आप पे कमेंट पास कर रहे हैं ना, ये सभी लोग आपको कांग्रेचुलेसन विश करेंगे। और जो अभी बात नहीं कर रहे हैं अच्छे से, जो अभी फोन तक नहीं कर रहे हैं ना आपको, वो सभी फोन भी करेंगे। और उस समय वक्त आपका होगा, तो आपकी बारी आएगी। और जो लोग अभी सही से बात कर रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं ना आपसे, वो सभी लोग अच्छे से बात भी करेंगे और एग्जाम्पल देंगे। मैं तो बोलता ही था, ये जो है ना मेहनत कर रहा है डेफिनेटली कर लेगा। यस, तो इसीलिए याद रखना, जब आप संघर्ष करते रहते हो, जब आप स्ट्रगल कर लेते हो ना, तो आपके साथ कोई नहीं होता है। लेकिन जिस दिन आप सक्सेस के मुकाम पे पहुंच जाओगे ना, पूरी दुनिया आपके साथ रहेगी। बस इसी सोच के साथ, इसी माइंडसेट के साथ आप पढ़ते रहिए और डेफिनेटली मेहनत करते रहिए। तो ये तीन तरीका था, इस तीनों को अगर एग्जीक्यूट करोगे तो ये ठंड के समय में भी आप बिल्कुल जैसे आप अभी पढ़ाई कर रहे थे, अभी आप जैसे नॉर्मल डेज में पढ़ाई करते हैं, डेफिनेटली इस समय में भी पढ़ाई कीजिएगा। और ये जो दो से तीन महीना है ना, इसको आपको ऐसा नहीं जो लो करना है, कम पढ़ाई करना है, एफर्ट बढ़ाना है, क्योंकि आपको पता है दो हज़ार चौबीस में बहुत सारी वैकेंसीज लाइनअप है, ssc je का कैलेंडर आउट हो गया है, बाकी और भी वैकेंसी आने वाली है, बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.